हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो के अंदर अपने पढ़ते हैं मृदा उर्वरता व उत्पादकता। ये जो लेसन है वो Agriculture का लेसन है, जो क्या है कि प्लस टू Agriculture में फर्स्ट लेसन है। तो आज इसमें अपने पढ़ते हैं मृदा उर्वरता व उत्पादकता के बारे में। पहले इनकी डेफिनेशन के बारे में बात करेंगे, फिर इनके जो आपके दे रखे हैं प्रभावित करने वाले कारक, प्राकृतिक कारक हैं और कुछ कृत्रिम कारक हैं, तो उनके बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल से। तो पहले इसकी डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं कि मृदा उर्वरता क्या होती है और उत्पादकता क्या होती है। तो मृदा उर्वरता का मतलब होता है, अगर मृदा उर्वरता की बात करें तो कहने का मतलब है कोई भी मिट्टी कितनी उर्वर है। तो उर्वर का मतलब हो गया कि कोई भी मिट्टी अगर इस प्रकार से मान लो कि ये भूमि है और इसके ऊपर पौधे हैं इस प्रकार से, तो कोई भी मिट्टी इन पौधों को कितनी मात्रा में पोषक तत्व दे सकती है, जब इनको आवश्यकता है तो कितनी मात्रा में पोषक तत्व इनको दे सकती है या प्रदान कर सकती है। जैसे अपने भूमि में नाइट्रोजन डालते हैं, फास्फोरस, पोटास, सारे लगभग प्रकार के जो पोषक तत्व हैं वो मिट्टी के अंदर डालते हैं। तो समय आने पर मृदा द्वारा उनको या उन पोषक तत्वों को पौधों द्वारा ग्रहण कितनी मात्रा में किया जाता है या फिर मृदा है वो उनको कितनी मात्रा में देती है, उसको बोलते हैं मृदा उर्वरता। यानी कि डेफिनेशन की बात करें तो ये होगी कि मृदा द्वारा पौधे को आवश्यक होने पर दी जाने वाली पोषक तत्वों की मात्रा की क्षमता को मृदा उर्वरता कहते हैं। तो कहने का मतलब जब पौधे को आवश्यकता होती है तब मृदा द्वारा पोषक तत्व प्रदान करने की जो क्षमता है वो मृदा उर्वरता कहलाती है। तो ये तो हो गई मृदा उर्वरता। उत्पादकता का मतलब होता है कि जब मृदा ने पोषक तत्व दे दिए हैं तब उस मृदा द्वारा कितना उत्पादन प्राप्त किया जाता है। जैसे ये कोई क्षेत्र है, मान लो एक हेक्टेयर है और एक हेक्टेयर के अंदर यहाँ से दस क्विंटल अनाज उत्पादित हुआ है, ठीक है, और पाँच क्विंटल जो है चारा उत्पादित हुआ है या जो सरप्लस है वो उत्पादित हुआ है। तो कहने का मतलब है टोटल पंद्रह क्विंटल हो गया और पंद्रह क्विंटल की कीमत मान लो पचास हज़ार रुपये है, ठीक है, पचास हज़ार रुपये इसकी कीमत है। पचास हज़ार रुपये कीमत आ गई कि जो भी एक हेक्टेयर के अंदर कोई चीज़ हुई है वो पचास हज़ार रुपये की है, वो उसकी उत्पादकता हो जाती है, ठीक है, इसे रुपयों के अंदर मापा जाता है। तो अब कहने का मतलब हो गया मृदा उर्वरता का मतलब हो गया कि मृदा द्वारा पौधों को आवश्यकता पड़ने पर पोषक तत्व प्रदान करने की जो क्षमता है वो मृदा उर्वरता कहलाती है। और किसी भी निश्चित क्षेत्र द्वारा यानी प्रति हेक्टेयर उपज देने की जो क्षमता है या उसको कहेंगे अपने मृदा उत्पादकता, यानी कि एक निश्चित क्षेत्र द्वारा या एक निश्चित क्षेत्र में कितना उत्पादन होता है उसको अपने बोलते हैं मृदा उत्पादकता, यानी उस क्षेत्र की मिट्टी द्वारा इतनी उत्पादकता है उसकी, यानी इतना उत्पादन वो प्राप्त कर सकती है। तो यहाँ पर अपने बोल सकते हैं कि इस हेक्टेयर या इस क्षेत्र द्वारा पचास हज़ार की उत्पादकता है, यानी कि पचास हज़ार रुपये की उत्पादकता इस क्षेत्र की है। तो ये डेफिनेशन हो गई। अब आगे बात करते हैं इसमें प्रभावित करने वाले कारक। ठीक है, प्रभावित करने वाले कारक यानी कौन कौन सी चीज़ इनको प्रभावित करती हैं। तो इसके अंदर पहले अपने बात करेंगे मृदा उर्वरता की। तो मृदा उर्वरता को कौन कौन सी चीज़ें प्रभावित करती है वो ये हैं। दो चीज़ें प्रभावित करती है, प्राकृतिक कारक और कृत्रिम कारक। प्राकृतिक कारक के अंदर है पहला पैतृक पदार्थ, स्थलाकृति, मृदा आयु, जलवायु, सॉइल प्रोफाइल की गहराई, मृदा की भौतिक दशा, मृदा अपरदन और पोषक तत्वों की मात्रा। पहला जो इसमें दे रखा है पैतृक पदार्थ, तो पैतृक पदार्थ का मतलब है यानी कि जो सॉइल प्रोफाइल है, इस प्रकार से सॉइल प्रोफाइल में जो नीचे वाले संस्तर होते हैं वो मुख्य रूप से पैतृक पदार्थ यानी पेरेंट मटेरियल के होते हैं। तो उनमें जो पोषक तत्वों की मात्रा होती है वही लगभग ऊपर वाले संस्तरों के अंदर पाई जाती है। तो जिस प्रकार के पैतृक पदार्थ होते हैं यानी जिन पैतृक पदार्थों में जिस पोषक तत्व या फिर कार्बनिक पदार्थ की मात्रा होती है तो ऊपर वाले संस्तर के अंदर भी उसी प्रकार के कार्बनिक पदार्थ की मात्रा होती है। तो टॉप सॉइल में भी वही न्यूट्रिएंट्स वगैरह पाए जाते हैं। तो जैसे पैतृक पदार्थ होंगे तो ऊपर वाली मृदा भी उसी प्रकार की होती है और उनमें उसी प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिससे क्या है कि उसकी उर्वरता है उसका पता लगाया जाता है कि सारे जो हैं लगभग पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में हैं तो उस मृदा की उर्वरा शक्ति जो है वो ज़्यादा होगी। ठीक है, और अगर मान लो यहाँ पर पोषक तत्वों की मात्रा बिल्कुल कम है तो फिर क्या है कि उर्वरा जो शक्ति है या मृदा उर्वरता है उसकी कम होती है। तो पैतृक पदार्थ पर डिपेंड करता है कि पैतृक पदार्थ किस प्रकार के हैं। स्थलाकृति, तो स्थलाकृति का मतलब है स्थल की आकृति किस कैसी है। एक तो समतल है और एक है जैसे उबड़ खाबड़ है स्थल। ठीक है, इस प्रकार से। तो जो उबड़ खाबड़ है उसकी उर्वरा जो शक्ति है वो मुख्य रूप से समतल की तुलना में कम होती है। क्यों कम होती है? क्योंकि बारिश वगैरह या फिर वायु द्वारा इस चीज़ का क्या है अपरदन होता रहता है रेगुलर, ठीक है, इरोजन होता है तो जो ऊपर वाले जो स्थान हैं वहाँ से पोषक तत्व हैं वो नीचे की ओर यहाँ पर आकर के इकट्ठे हो जाते हैं, परंतु जो समतल क्षेत्र होते हैं उनमें पोषक तत्व एक जगह पर पड़े रहते हैं। इसलिए स्थलाकृति के अंदर अगर अपने बात करें तो उबड़ खाबड़ जो भूमि है उनसे जो मैदानी क्षेत्र होते हैं या समतल भूमि है उनकी उर्वरा शक्ति है वो ज़्यादा होती है, यानी उबड़ खाबड़ की जो उर्वरा शक्ति है वो कम होती है। तो ये चीज़ आप याद रख लेना, स्थलाकृति में समतल भूमि की जो उर्वरा शक्ति है या मृदा उर्वरता है वो ज़्यादा होती है। अगला थर्ड बात करें मृदा आयु। मृदा आयु का मतलब होता है मिट्टी कितनी पुरानी है, ठीक है। एक होती है नई मृदा, एक होती है पुरानी। पुरानी का मतलब होता है कि कई साल हो गए, ठीक है, और उसको बार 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 दोहन किया गया है, यानी बार बार उसके अंदर फसलें लगाई गई हैं। तो बार बार फसलें लगाने से उसमें जो पोषक तत्व हैं उनको फसलों द्वारा ले लिया जाएगा, ऑब्जर्व कर लिया जाएगा, और नई मृदा के अंदर पोषक तत्व ज्यों के त्यों पड़े रहते हैं। इसलिए नई मृदाओं का निर्माण जहाँ पर भी होता है उनमें पोषक तत्वों की संख्या और मात्रा है वो ज़्यादा होती है। इसलिए नई मृदाओं की मृदा उर्वरता ज़्यादा होती है पुरानी मृदाओं की अपेक्षा, ठीक है। पुरानी मृदाओं में पोषक तत्व बार बार लेने से क्या है कि उसके अंदर मृदा उर्वरता में कमी आती है। तो ये हो गया। अब आगे है जलवायु। तो जलवायु के अंदर जैसे अपने मानते हैं कि आर्द्र जलवायु है, एक हो गई शुष्क जलवायु। तो ये दोनों ही जलवायु है वो नुकसानदायक है। वैसे देखा जाए तो आर्द्र जलवायु में जैसे आर्द्र होगी तो उसमें बारिश वगैरह है वो ज़्यादा होगी, जिससे क्या है कि लीचिंग द्वारा जो पोषक तत्व हैं वो जल के साथ में सारे नीचे चले जाएंगे लगभग इस प्रकार से। शुष्क जलवायु में वाष्पीकरण ज़्यादा होने से कुछ लवण हैं वो ऊपर की तरफ आने लगते हैं, ठीक है, इसलिए वो मृदा की ऊपरी सतह पर इकट्ठे हो जाएंगे और आर्द्र जलवायु में जो पोषक तत्व हैं वो नीचे की तरफ चले जाएंगे। इसलिए आर्द्र जलवायु की भी मृदा उर्वरता है वो कम हो जाती है और शुष्क जलवायु की भी मृदा उर्वरता यानी कि लवण एकत्रित होने से कम हो जाती है। इसलिए इन दोनों के बीच की जो योजक कड़ी है, ठीक है, वो होनी चाहिए, ठीक है। जैसे शीतोष्ण जलवायु है, इस प्रकार की जलवायु यानी इनके बीच की जलवायु है जिसके अंदर फसलोत्पादन आसानी से ले सकते हैं। इसलिए आर्द्र व शुष्क दोनों जलवायु के अंदर बहुत सारी फसलों का उत्पादन अपने नहीं ले सकते। तो जलवायु भी मृदा उर्वरता को प्रभावित करती है। आगे है सॉइल प्रोफाइल की गहराई। तो गहराई का मतलब ये होता है कि उसके अंदर पोषक तत्वों की जो मात्रा है वो कितनी गहराई तक होती है, यानी कि कहने का मतलब है इस प्रकार से सॉइल प्रोफाइल है, इसके अंदर मान लो इतनी गहराई तक पोषक तत्व ज़्यादा मात्रा में है तो पौधों की जड़ें अगर इतनी मात्रा में जाती हैं तो वो उसको पोषक तत्व नहीं दे सकते। अगर पो-, पोषक तत्वों की मात्रा इतनी गहराई तक है मिट्टी के अंदर तो वो पौधों को पोषक तत्व आसानी से दे सकते हैं। यानी इसके अंदर सभी प्रकार की लगभग अपने फसलों लगा सकते हैं। ज़्यादा गहरी जड़ों वाली फसलें हैं उनको भी अपने इसके अंदर लगा सकते हैं। तो सॉइल प्रोफाइल की गहराई जितनी ज़्यादा होगी उसमें पोषक तत्वों की मात्रा भी उतनी ही ज़्यादा होगी, जिससे क्या है कि मृदा उर्वरता उसकी बढ़ेगी। आगे बात करते हैं छः नंबर, मृदा की भौतिक दशा। तो भौतिक दशा का मतलब होता है उसके कणों की संरचना कैसी है, रंध्रावकाश की संख्या कैसी है, रंध्रावकाश ज़्यादा है कि कम है, रंध्रावकाश का आकार कैसा है, रंध्रावकाश का आकार अगर बड़ा है, बड़े रंध्र हैं तो उससे क्या है कि पोषक तत्व जल वगैरह नीचे की तरफ लीचिंग द्वारा आसानी से चले जाएंगे। तो ये चीज़ होती है बलुई मृदा में। बलुई मृदा में रंध्र हैं वो बड़े होते हैं तो जिससे क्या है कि जल है वो सारा नीचे चला जाता है, जिसके साथ में पोषक तत्व भी नीचे चले जाते हैं। इसलिए छोटे जो रंध्र हैं या छोटे कण वाली मृदा है वो उनकी जो उर्वर क्षमता है वो ज़्यादा होती है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर पोषक तत्व हैं वो डटे रहते हैं, कणों के चारों ओर चिपके रहते हैं, ठीक है। तो वो होती है मृदा की भौतिक दशा। तो जल धारण क्षमता भी है वो कले की ज़्यादा होती है, क्योंकि उनके बीच में रंध्र हैं वो छोटे होते हैं और जल है उनके अंदर भी फंसा रहता है, ठीक है। मृदा अपरदन, तो ये चीज़ तो यहाँ पर आ गई स्थलाकृति के अंदर मृदा अपरदन। तो मृदा अपरदन का मतलब होता है जल या वायु द्वारा। तो अगर मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है तो उससे भी मृदा उर्वरता प्रभावित होती है, क्योंकि अगर मान लो इस स्थान की मिट्टी दूसरे स्थान पर जाती है तो इस स्थान पर क्या है पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी, और कमी होने से क्या है कि इस स्थान की जो उर्वरा शक्ति है मिट्टी की वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये मृदा अपरदन का मृदा उर्वरता पर प्रभाव पड़ता है। पोषक तत्वों की मात्रा यानी मिट्टी के अंदर पोषक तत्व ज़्यादा होंगे तो मृदा उर्वरता पता ही है ज़्यादा ही होगी, ठीक है। और मृदा के अंदर पोषक तत्वों की मात्रा कम होगी तो उस स्थान की जो मिट्टी है वो कम उर्वर होती है। तो पोषक तत्व जितनी ज़्यादा मात्रा में होंगे मृदा उर्वरता उतनी ही ज़्यादा होती है। तो ये प्रभावित करने वाले कारक थे, मैंने सीधे आपको बता दिए हैं, आप इनको ऐसे नोट कर सकते हो। ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है इसका। आगे अपने बात करते हैं इसमें कृत्रिम कारकों के बारे में, यानी प्रभावित करने वाले जो कारक हैं वो दूसरा है कृत्रिम। पहले अपने पढ़े थे प्राकृतिक कारक, ठीक है, तो ये कृत्रिम कारक हैं। पहला इसमें जलाक्रांति यानी वाटर लॉगिंग। ठीक है, तो जलाक्रांति का मतलब क्या है कि अगर मिट्टी के अंदर जल पूरे रूप से भरा रहता है, तो यानी कि रंध्र हैं वो अगर पूरे रूप से भरे हैं, सौ प्रतिशत भरे हैं, तो उस कंडीशन को जलाक्रांति कहते हैं। यानी रंध्रों के बीच में वायु होती है और जल होता है, दो चीज़ें होती है, वायु और जल। ठीक है, वायु प्लस जल है, तो अगर वायु है तो जल नहीं होगा और जल है तो वायु नहीं हो सकती। ठीक है, अगर जल उसके अंदर आएगा यानी सिंचाई कर रहे हैं या वर्षा हो गई है तो वायु है वो निकल जाती है। ठीक है, और अगर वायु आ जाती है शुष्क स्थिति के अंदर, अगर मान लो मिट्टी सूख चुकी है तो उसमें वायु भर जाती है और जल है वो पूर्ण रूप से सूख जाता है, या तो नीचे चला जाता है या फिर ऊपर वाष्पीकृत हो जाता है। तो उस कंडीशन को बोलते हैं जलाक्रांति। तो कहने का मतलब है जलाक्रांति अगर होती है तो मृदा उर्वरता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो सीधी सी बात है, जलाक्रांति होगी अगर रंध्र हैं वो पूरे जल से भर जाएंगे तो उसमें सूक्ष्म जीव जो हैं वो गति, सूक्ष्म जीव जो हैं वो अपनी वृद्धि नहीं कर पाएंगे, ठीक है, या फिर कम कर पाएंगे, जिससे कार्बनिक पदार्थों का विच्छेदन है वो कम होगा, और जिससे कम होने के कारण क्या है कि वो पोषक तत्व वगैरह भी पौधे नहीं ले पाएंगे, जड़ों की वृद्धि है वो नहीं होगी, तो जिससे क्या है कि मृदा उर्वरता पर प्रभाव पड़ेगा, तो मृदा उर्वरता कम हो जाएगी। तो जलाक्रांति अगर होती है, वाटर लॉगिंग होती है, तो मृदा उर्वरता पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। फसल प्रणाली, क्रॉपिंग सिस्टम, यानी कि फसल अपने किस प्रकार से बोते हैं, कौन सी विधि है फसल बोने की, या फिर कहने का मतलब है कि अपने फसल किस प्रकार से लेते हैं, एक ही फसल ले रहे हैं हर बार या फिर उनको हेर फेर कर बो रहे हैं। ठीक है, अगर हेर फेर कर बो रहे हैं तो मृदा उर्वरता बढ़ेगी, अगर एक ही प्रकार की फसल ले रहे हैं तो मृदा उर्वरता घटेगी, क्योंकि एक ही प्रकार की फसल लेने से मृदा में से निश्चित जो पोषक तत्व हैं उनकी मात्रा में कमी आएगी। जैसे ग्रेमिनी कुल की बार बार अपने फसल बो रहे हैं, जैसे धान बो दिया, धान के बाद में गेहूं बो दिया, गेहूं के बाद में फिर धान बो दिया, ठीक है, इस प्रकार से बो रहे हैं तो उसके अंदर बहुत सारे जो पोषक तत्व हैं जो दोनों फसलें लेती हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस वगैरह हैं, उनकी कमी है वो मिट्टी के अंदर आ जाएगी। तो फसल प्रणाली ऐसी होनी चाहिए जिससे क्या है कि मिट्टी के अंदर पोषक तत्वों की मात्रा बनी रहे। तो फसल प्रणाली अच्छी होगी तो मृदा की उर्वरा शक्ति भी बढ़ेगी। मृदा पीएच यानी कि कुछ जो पीएच है उसके ऊपर कुछ एक पोषक तत्व मिलते हैं। जैसे अम्लीय माध्यम में कौन से होंगे, ये सिंपल सी बात है, हाइड्रोजन होगा, एल्यूमिनियम होगा, आयरन होगा, ठीक है। अम्लीय माध्यम में ये होते हैं और अम्लीय माध्यम में इन पोषक तत्वों की कमी होती है, कैल्शियम मैग्नीशियम कम होते हैं और सोडियम भी, ठीक है। और अगर क्षारीय मृदाएँ हो गई तो क्षारीय मृदाओं में इन तत्वों की मात्रा है वो ज़्यादा पाई जाती है और ये अम्लीय माध्यम में ज़्यादा पाए जाते हैं। और इनसे उल्टा अगर क्षारीय मृदाएँ में पूछा जाए, यानी पीएच बढ़ने के साथ में इन तत्वों की मात्रा है वो घट जाती है, हाइड्रोजन, एल्यूमिनियम और आयरन घट जाते हैं। और अम्लीय माध्यम में कैल्शियम, मैग्नीशियम और सोडियम की मात्रा है वो घट जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रख लेना, यानी कुछ पोषक तत्व हैं वो पीएच पर डिपेंड करते हैं, पीएच कम ज़्यादा होने पर पोषक तत्वों की प्राप्यता है वो घट जाती है, जिससे मृदा उर्वरता पर प्रभाव पड़ता है। आगे है मृदा सूक्ष्म जीव। तो मिट्टी के अंदर सूक्ष्म जीव अच्छी प्रकार से गति करेंगे, अच्छी प्रकार से अपनी वृद्धि करेंगे, अच्छी प्रकार से कार्य करेंगे, तो कार्बनिक पदार्थों का विच्छेदन है वो ज़्यादा करेंगे। ज़्यादा करने से क्या है कि मृदा में जो पोषक तत्व हैं वो पौधे जल्दी जल्दी लेंगे, ठीक है, अपनी ग्रोथ ज़्यादा करेंगे, जड़ों की वृद्धि अच्छी होगी, पौधे की वृद्धि व विकास अच्छा होगा, जिससे क्या है कि मृदा उर्वरता बढ़ेगी, ठीक है। तो मृदा में सूक्ष्म जीवों की अगर गति या वृद्धि ज़्यादा होती है तो मृदा उर्वरता बढ़ेगी। आगे है कार्बनिक पदार्थों की मात्रा, तो ये तो इसमें ही आ गया कि कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अगर मिट्टी में ज़्यादा होगी तो उस मृदा की मृदा उर्वरता ज़्यादा होती है, क्योंकि कार्बनिक पदार्थ जितने ज़्यादा होंगे उनमें पोषक तत्व भी मृदा में उतने ही ज़्यादा होते हैं, ठीक है। जितने ज़्यादा पोषक तत्व होंगे मृदा की उर्वरा शक्ति है वो उतनी ही ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि पौधा उतनी ही ज़्यादा मात्रा में जैसे जितने जितने आवश्यक होंगे वो सारे पोषक तत्व आसानी से ले सकता है, जिससे उसकी मृदा उर्वरता बढ़ेगी। जुताई की विधि व मात्रा। जुताई की विधि का मतलब है किस विधि से जुताई कर रहे हैं, यानी ढलान वाले क्षेत्र हैं जैसे ये हैं, इस प्रकार का मान लो कोई क्षेत्र है तो इसमें इस प्रकार से जुताई न करके इस प्रकार से जुताई करें, ठीक है, आर डी, ताकि क्या है कि वर्षा जल है वो नीचे की तरफ आए तो उसमें रुकावट उत्पन्न हो, जिससे क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा उसको सोख सके, ठीक है। तो जुताई की एक अच्छी विधि होनी चाहिए जिससे क्या है कि जल जो मृदा है वो जल धारण क्षमता उसकी बढ़े, जल को ज़्यादा मात्रा में ग्रहण कर सके। जुताई की विधि व मात्रा, मात्रा का मतलब है निश्चित संख्या के अंदर ही जुताई करें। मृदा की अगर बार बार जुताई की जाती है तो उससे मृदा की क्वालिटी पर भी प्रभाव पड़ता है। तो जितनी आवश्यकता हो उतनी मात्रा में जुताई करनी चाहिए, जिससे क्या है कि मृदा की उर्वरा क्षमता है वो बनी रहे।
तो ये मैंने कृत्रिम व प्राकृतिक कारक कुछ बताए आपको, इनको अच्छी प्रकार से देख लेना, बुक में ये सारे आपके दिए हुए हैं। जो चीज़ें आपके आने वाली थी वो सारी मैंने आपको बता दी हैं। अब अगले वीडियो में बात करेंगे अपने उत्पादकता के बारे में, यानी उत्पादकता क्या है और उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं। तो ये चीज़ें अगली वीडियो में, और फिर उसके बाद में मृदा उर्वरता व उत्पादकता दोनों के बीच में क्या-क्या अंतर हैं उस चीज़ के बारे में अपने बात करेंगे। तो आज की वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो को पूरा देखना और इसको शेयर करना प्लीज़, ठीक है। धन्यवाद।